नमस्कार, मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Adhikar Express. आज हम आपको जनता की सेवा करने का दावा करने वाले उन नेताओं के विषय में बताने जा रहे हैं जो मुख्यमंत्री, मंत्री या विधायक बनने से पहले धन के अभाव में सड़कों पर चप्पलें घिसते नजर आते थे, लेकिन सत्ता प्राप्त करने के पश्चात अब करोड़पति हो गए हैं। महंगी महंगी कारों से चलते हैं और करोड़ों रुपए के बंगलों में रहते हैं। वह जितनी बार सत्ता में आते हैं उतनी बार दिन दोगुनी और रात चौगुनी रफ्तार से अपने धन को बढ़ाते रहते हैं। फिर उन्हें सुध नहीं रहती है कि वह मालिक नहीं जनता के सेवक हैं। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि उत्तर प्रदेश के वो कौन-कौन से नेता हैं जो जनता की सेवा के नाम पर करोड़ों रुपए इकट्ठा कर रहे हैं। इनमें पहला नाम आता है akhiesh yadav का। पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के पुत्र akhiesh yadav ने मई 2009 के लोकसभा उपचुनाव में फिरोजाबाद सीट से विजय प्राप्त की। इसके अतिरिक्त वे कन्नौज से भी सांसद चुने गए। इसके पश्चात वह मार्च 2012 का विधानसभा चुनाव जीतकर मात्र 38 वर्ष की आयु में उत्तर प्रदेश के 33वें मुख्यमंत्री बन गए। हालांकि इस समय वह आजमगढ़ से सांसद हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव के समय चुनाव आयोग को दिए गए शपथ पत्र के अनुसार उनके पास चल संपत्ति 7 करोड़ 9 लाख रुपए थी, जबकि अचल संपत्ति 16 करोड़ 90 लाख थी। इस प्रकार से उनकी कुल संपत्ति 13 करोड़ 99 लाख रुपए थी। दूसरा नाम है dimpal yadav का। dimpal yadav पूर्व मुख्यमंत्री akhiesh yadav की पत्नी है, जो 2012 और फिर 2014 में कन्नौज से सांसद चुनी गई थी। हालांकि 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्हें इसी सीट पर भाजपा के सुब्रत पाठक से हार झेलनी पड़ी थी। 2019 लोकसभा चुनाव के समय चुनाव आयोग को दिए गए शपथ पत्र के अनुसार उनके पास चल संपत्ति 3 करोड़ अड़सठ लाख रुपए थी, जबकि अचल संपत्ति 9 करोड़ 30 लाख रुपए थी। इस प्रकार उनकी कुल संपत्ति 12 करोड़ रुपए अट्ठानवे लाख रुपए थी। तीसरा नाम है shivpal singh yadav का। प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष shivpal singh yadav akhiesh yadav के चाचा हैं। वर्ष 2018 में उन्होंने akhiesh yadav से मतभेद के बाद समाजवादी पार्टी छोड़कर अपनी अलग पार्टी बना ली थी। हालांकि 2009 में वह सपा के प्रदेश अध्यक्ष बने और mayawati के शासन में उन्होंने यूपी विधानसभा में विपक्ष के नेता के रूप में अपनी जिम्मेदारी निभाई। 2017 के विधानसभा चुनाव में सपा के shivpal singh yadav ने भाजपा के मनीष यादव को हराया था।
2012 में भी शिवपाल ने यहां से जीत दर्ज की थी। 2019 के लोकसभा चुनाव के समय चुनाव आयोग को दिए गए शपथ पत्र के अनुसार उनके पास चल संपत्ति तीन करोड़ बयालीस लाख छब्बीस हजार छह सौ पैंसठ रुपए थी, जबकि अचल संपत्ति पांच करोड़ तिरानवे लाख उनसठ हजार छह सौ छियासी रुपए थी। इस प्रकार उनकी कुल संपत्ति नौ करोड़ पैंतीस लाख छियासी हजार तीन सौ इकहत्तर रुपए थी। चौथा नाम है mayawati का। mayawati राजनीति में प्रवेश करने से पूर्व दिल्ली के स्कूल में शिक्षिका थी। उन्होंने उन्नीस सौ नवासी में बिजनौर निर्वाचन क्षेत्र से अपना पहला लोकसभा चुनाव जीता। उन्नीस सौ चौरानवे में राज्यसभा के लिए चुनी गई। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे और 2004 में अकबरपुर निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा में तीन और कार्यकाल पूरे किए। इसके अतिरिक्त उन्हें 3 अप्रैल 2012 को राज्यसभा के लिए चुना गया। mayawati ने अंतिम बार जो चुनावी शपथ पत्र दिया था उसमें उन्होंने बताया था कि उनकी संपत्ति लगभग 111 करोड़ रुपए थी। पांचवा नाम है mukhtar anasari का। उन्नीस सौ छियानवे में बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर जीतकर पहली बार विधानसभा पहुंचने वाले mukhtar anasari ने 2002, 2007, 2012 और फिर 2017 में मऊ से जीत हासिल की। इनमें से आखिरी तीन चुनाव उन्होंने देश की अलग-अलग जेलों में बंद रहते हुए लड़े। वह अभी भी बांदा की जेल में बंद हैं। 2017 चुनाव के समय चुनाव आयोग को दिए शपथ पत्र के अनुसार उनके पास कुल संपत्ति इक्कीस करोड़ अट्ठासी लाख सत्तावन हजार दो सौ तिहत्तर रुपए थी। छठवां नाम है ajai pratap singh उर्फ लल्ला भैया का। ajai pratap singh ने उन्नीस सौ नवासी में गोंडा जिले की करनैल विधानसभा से निर्दलीय के रूप में जीत हासिल की और विधायक रहे। इसके पश्चात वह भाजपा के टिकट पर उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ छियानवे, दो हजार सात और 2017 में विधानसभा चुनाव जीतने में सफल रहे। 2017 के चुनाव के समय चुनाव आयोग को दिए शपथ पत्र के अनुसार उनके पास कुल चल और अचल संपत्ति 50 करोड़ रुपए थी। सातवां नाम है नंद गोपाल गुप्ता उर्फ नंदी का।
nand gopal gupta nandi के विषय में कहा जाता है कि उन्होंने प्रयागराज में समोसे और चाट बेचने से अपनी जिंदगी की शुरुआत की, सीमेंट का व्यापार किया। इसके अतिरिक्त उनका डेयरी का प्रोडक्ट का कारोबार है। उन्हें प्रयागराज में बालू शराब का ठेका टेंडर माफिया भी कहा जाता है। नंद गोपाल गुप्ता पहली बार वर्ष 2007 में बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर इलाहाबाद से विधानसभा के लिए निर्वाचित हुए। वर्तमान में वे भारतीय जनता पार्टी के विधायक और उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री हैं और उनकी पत्नी अभिलाषा गुप्ता नंदी प्रयागराज की महापौर हैं। 2017 की एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म यानी एडीआर की रिपोर्ट के अनुसार उनके पास कुल सत्तावन करोड़ 11 लाख रुपए की संपत्ति थी। उनके पास एक बीएमडब्ल्यू और एक महिंद्रा की रेक्सटॉन रेक्स एक्सयूवी कार है। आठवां नाम है sidhartnath singh का। सिद्धार्थ सिंह की राजनीतिक यात्रा उन्नीस सौ सत्तानवे से शुरू हुई। वह दो बार बसपा विधायक पूजा पाल को हराकर इलाहाबाद पश्चिम विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से विधानसभा के सदस्य बने। वर्तमान में वे उत्तर प्रदेश की भाजपा नेतृत्व वाली योगी आदित्यनाथ की सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं। 2017 की एडीआर रिपोर्ट के अनुसार उनके पास कुल बाईस करोड़ छह लाख सतहत्तर हजार तीन सौ अट्ठावन रुपए की चल और अचल संपत्ति थी। नौवां नाम है satish mahana का। satish mahana कानपुर छावनी विधानसभा क्षेत्र से सात बार विधायक रहे। उन्होंने कानपुर से बीजेपी प्रत्याशी के रूप में 2009 में आम चुनाव में भाग लिया था। वे उत्तर प्रदेश विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी के उपनेता रह चुके हैं। वर्तमान में योगी आदित्यनाथ की सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं। 2017 की एडीआर रिपोर्ट के अनुसार उनके पास बीस करोड़ आठ लाख चालीस हजार पाँच सौ बावन रुपए की संपत्ति थी। मुझे पूरा विश्वास है कि नेताओं के पास इतनी भारी भरकम संपत्ति के बारे में जानकर आपको आश्चर्य और पीड़ा अवश्य हुई होगी। आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये कैसी जनता की सेवा है जिसके माध्यम से नेता रात दिन में करोड़पति बन रहे हैं और वहीं रात दिन मेहनत करके टैक्स भरने वाली जनता के पास खाने के लिए भरपेट भोजन और तन पर ढंकर कपड़ा नहीं है। आपको याद होगा कि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने ऐसे नेताओं के विषय में कहा था कि पैसे पेड़ पर नहीं उगते, लेकिन इन नेताओं की संपत्ति देखकर तो ऐसा लगता है कि पैसे किसी न किसी पेड़ पर उगते हैं जो इन नेताओं ने लगा रखे हैं। देश का ऐसा कौन सा बैंक या पोस्ट ऑफिस का ऐसा कौन सा प्लान है जो पैसों को पांच साल में 800% से अधिक ब्याज देता हो? हालांकि आज तक किसी नेता ने इस प्रश्न का उत्तर देने का कष्ट नहीं किया।
अब यदि आपके मन में किसी प्रकार का कोई प्रश्न सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद। Adhikar Express के अगले वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही सूचना प्राप्त करने के लिए घंटी को अवश्य दबाएं। अपने अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता को बचाए रखने के लिए Adhikar Express डॉट कॉम के होम पेज पर जाएं और हमें हर माह दस रुपए का सहयोग करें।